नमस्ते दोस्तों, नमः शिवाय। तो आज हमने बनाया है arbi Patte ki Sabzi. बहुत ही टेस्टी लगता है और ये नो कॉस्ट में बनता है। मतलब कि आप पत्ते अगर गांव में हैं तो घर के आसपास मिल जाते हैं और शहर में है तो बालकनी में गमले में लगा सकते हैं। मैंने तो बालकनी में ही लगाया है और उसी के पत्ते से मैं सब्जी बना रही हूँ। बहुत ही शानदार बनी थी, मतलब मुझे भी एक्सपेक्टेशन नहीं था कि इतनी टेस्टी लगेगी। और इसकी और भी मैंने इसके पहले बनाया था बट सरसों वाली बनाई थी, इस बार मैंने प्याज वाली बनाई है। तो पूरा वीडियो को देखिएगा और अगर रेसिपी आपको पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो देखिए सबसे पहले मैंने बनाने के लिए ले लिया है बेसन, बैटर बनाएंगे पकौड़े के लिए। और फिर मैंने डाला है नमक, थोड़ी सी हल्दी। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा रेड चिली पाउडर तीखे के लिए। और ये धनिया है बिल्कुल ज़रा सा, और ये है गरम मसाला, और ये थोड़ा सा साबुत जीरा। उसके बाद मैं डाल रही हूँ बिल्कुल थोड़ी सी काली मिर्च, एक चुटकी के करीब, और ये है दो चुटकी के करीब जीरा पाउडर। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। और उसके बाद मैं इसमें पानी डाल के बढ़िया सा एक बैटर बना लेंगे, बहुत पतला नहीं और एकदम टाइट भी नहीं, थोड़ा थिक सा एक बैटर बनाएंगे। अब भी देखिएगा आप कंसिस्टेंसी, क्योंकि इसको पत्ते में रोल करना है ना, तो बिल्कुल नॉर्मल पकौड़े का जो बैटर बनता है उतना गीला नहीं करना है इसको। और आज मैंने बनाया था, बहुत दिनों से सोच रही थी क्योंकि बालकनी में पत्ते बहुत सारे हो गए थे, तो आज मैंने बनाया है। तो देखिए अभी बैटर तो मैंने बना लिया, और जब तक मैं पत्ते के पकौड़े रोल करूँगी ना, तब तक पानी गर्म करने के लिए मैंने चढ़ा दिया है। एक गिलास पानी डाला है और ये रख दिया है मैंने जो दूध ढकने वाला होता है ना जाली वो। और ये हमारा बन गया लोकल <laughs> या देसी जुगाड़ वाला स्टीमर। तो पानी गर्म हो रहा है तब तक ये देखिए मैंने पत्ते धो के साफ़ कर लिए हैं। कुछ पत्ते बगल से ख़राब थे ना, तो देखो मैंने काट के निकाल दिया है उसको। और ये सारे पत्ते मैंने अच्छे से धो लिए हैं। और मैंने इतने पत्ते लिए हैं कि सिर्फ एक ही पकौड़े बनाऊंगी, बड़ा सा मोटा सा। <laughs> मतलब इसमें दो बन सकता था रोल, तीन, लेकिन मैंने सिर्फ एक बनाया है। तो देखो ये जो स्मूथ साइड है ना, इसको पीछे रखना है और रफ़ साइड ऊपर रखना है। और इसका रीज़न ये है कि पहले तो ये है ना कि स्मूथ साइड में ना बेसन ईज़िली चिपकता नहीं है, फिसलेगा, और ये रफ़ वाली साइड में बेसन आसानी से चिपक जाएगा। दूसरी बात ये है कि जब हम इसको मोड़ते हैं ना, तो अगर हम स्मूथ वाली साइड पे बेसन लगाए रहते हैं तो पत्ते थोड़े टूटने लगते हैं और देखने में भी थोड़ा कम अच्छा लगता है, तो इसलिए ऐसे। और ये देखिए दूसरा जो पत्ता है ना, तो इसके ये वाले शेप इधर है तो दूसरे का ये रहेगा, ताकि एक चौकोर सा आ, मतलब शेप क्रिएट हो सके। तो इस तरीके से। और ऐसे ही ना सब पे जितने भी पत्ते हैं सब पे पहले बड़े पत्ते लेने हैं, बाद में छोटे वाले लगा देने हैं। बड़े पत्ते को इस तरीके से हम अलाइन कर रहे हैं, एक बार इधर एक बार उधर करके। और जितने छोटे पत्ते हैं उनको तो आप कैसे भी लगा दो।
कुछ ऐसे लगाए हैं हमने, कुछ बीच में लगा दिए हैं। मतलब कैसे भी देखो, इसको मैंने दूसरे तरीके से कर दिया है, तो कैसे भी करके। और वही है कि मुझे बहुत ज़्यादा मूड नहीं था खाना बनाने का, लेकिन अच्छा खाने का मन था, तो मैंने कहा एक ही पकौड़ा बना देते हैं, <laughs> बार बार क्यों बनाएं। <laughs> तो सॉरी, मतलब ज़्यादातर लेडीज़ तो ये करती है थोड़ी चालाकी टाइम बचाने के लिए, तो मैं भी करती हूँ। तो ये देखिए, अब इसको साइड से पकड़ के ऐसे फोल्ड कर देना है और बेसन तो ऑलरेडी है तो उससे ये चिपक जाएगा। फिर दूसरी तरफ से भी इस तरीके से पकड़ना है और ऐसे इसको भी हम चिपका देंगे। फिर इस तरीके से यहाँ से पकड़ के ऐसे करेंगे और यहाँ पे थोड़ा सा बेसन लगा के चिपका के, और फिर ऐसे हम बढ़िया सा एक रोल बना देंगे। और इसमें दो आराम से बन सकते थे, बट मैंने एक ही बनाया है, काफ़ी हेवी है। तो ये देखो, ये हो गया। हम दो लोग खाने वाले हैं तो इसलिए हमारे लिए सफिशिएंट है। इधर पानी उबल चुका है, स्टीमर रेडी है, तो इसमें मैंने पत्ते रख दिए। ये पकौड़े जो हैं इसको ढक देंगे और इसको पाँच छः मिनट में अच्छे से पका लूँगी। तो देखिए मैंने पाँच छः मिनट छोड़ दिया था मीडियम टू लो फ्लेम पे, और आप देख सकते हैं जो पकौड़ा है वो बिल्कुल पक चुका है। आप देख सकते हैं टाइट हो गया है बेसन वगैरह और सॉफ्ट हो गया है पत्ता। तो इसको ठंडा होने के लिए मैंने छोड़ दिया था और अब मैं इसको कट कर लूँगी। कैमरा अपने आप रोटेट हो गया था, मुझे पता नहीं चला था। तो अब इसको पहले मैं बीच से काट ले रही हूँ क्योंकि बहुत बड़ा है, और उसके बाद इस तरीके से करके छोटे-छोटे पीसेस में हम इसको काट लेंगे ताकि ग्रेवी अच्छे से जाए। और वैसे इसमें तो ग्रेवी जाती ही है क्योंकि बहुत सारे लेयर्स हैं। और इधर मैंने चढ़ा दिया है कढ़ाई। कढ़ाई में डाल रही हूँ सरसों का तेल, क्योंकि ये वाली सब्ज़ी सरसों के तेल में ही मस्त बनती है। और वैसे तो मैं सारी सब्जियाँ ही सरसों के तेल में बनाती हूँ, तो वो भी एक रीज़न है। और ऐसे ग्रीस कर लेना है कढ़ाई को, और इतने ही ऑयल में पकौड़े फ्राई भी हो जाएंगे और सब्जी भी बन जाएगी। तो ये देखो जो मैंने पीसेस काट के रखे हैं ना, इसको मैं थोड़ा-थोड़ा फ्राई कर लूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा-थोड़ा कर लेंगे तो इससे थोड़ा सा एक क्रंची सा टेस्ट आ जाएगा। अगर आप हेल्दी खाना चाहते हैं तो ऑयल कम कर दीजिए और पकौड़े को मत फ्राई करिए। और इस तरीके से हम घुमा देंगे कढ़ाई को, तो कम ऑयल है बट सारे पकौड़े अच्छे से तल जाएंगे। तो ऐसे थोड़ी देर में ही एक तरफ का हो गया है, ये देखिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा तो फ्राई करना ही नहीं था, थोड़ा-थोड़ा फ्राई करना था ताकि वो अपना शेप जो है वो रिटेन कर ले और एक अच्छा सा इसमें टेस्ट आ जाए। तो ऐसे करके सावधानी से सारे पकौड़े को पलट लेना है और जो बीच में है उनको साइड में कर देंगे, जो साइड में है उनको बीच में कर देंगे ताकि सब बराबर तल जाएं।
और देखिए हो गया। तो इसको थोड़ी देर और छोड़ेंगे और दूसरे तरफ से भी ये हो जाएगा। तो थोड़ी देर में ही ये हो चुका है, देखिए। तो इसको अब हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे प्लेट में और फिर बनाएंगे हम ग्रेवी। और उसके बाद लास्ट में जब सब्जी बन के तैयार होगी तो चावल के साथ आप खाइए, ना दाल की ज़रूरत है, ना चटनी, ना अचार, किसी चीज़ की नहीं, ये सफिशिएंट है। तो देखिए मैंने तल लिया है इसको। अब मैं सेम ऑयल में ही ना ऐड कर रही हूँ सबसे पहले एक मोटी इलायची, और इसको मैंने खोल दिया है बीच में से, एक टुकड़ा दालचीनी, और ये दो हरे इलायची है, दो तेज़ पत्ते हैं, और थोड़ा सा मैं डालूँगी जीरा दाना साबुत। तो ये मैंने डाल दिया। जैसे जीरा चटक जाएगा इसमें मैं डाल रही हूँ, एक लिया था मैंने मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको एकदम छोटे छोटे स्लाइसेस में मैंने कट कर लिया है। और इसको हम थोड़ा सा पहले चला लेंगे, फिर इसमें हम डाल देंगे नमक। बट नमक ध्यान से, क्योंकि हमने पकौड़े में भी नमक डाला है, तो यहाँ पे सिर्फ ग्रेवी के लिए ही नमक डालेंगे हम। और नमक इसलिए डाल दिया है ताकि ना प्याज ना भुनने के साथ साथ थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाए। तो देखिए थोड़ी देर में ही प्याज जो है वो बढ़िया भुनने लग गया है, थोड़ा सा और बाकी है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच, इसको भी बढ़िया से चला देंगे। और इसको डालने के बाद तो प्याज बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। अब रीज़न क्या है मुझे पता नहीं, बट जो मार्केट वाला अदरक लहसुन का पेस्ट है ना, उसको डालो तो प्याज बहुत जल्दी भुन जाता है। तो ये देखो बढ़िया सॉफ्ट सा और ब्राउन सा बढ़िया प्याज भुन गया है, इससे ज़्यादा नहीं भुनेंगे। तो अब मैंने ना एक टमाटर लिया था जिसका पेस्ट बना लिया था, एक ही टमाटर था मीडियम साइज़ का, मतलब जितना प्याज लिया था उतना ही टमाटर। इसको भी बढ़िया से चला लेंगे और अब इसको हम ढक के भूनेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। और थोड़ी देर बाद मैंने इसको खोला है तो आप देखिए ऑयल जो है वो सेपरेट होने लग गया है, टमाटर का जो कलर है वो चेंज हो गया है, डार्क हो गया है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ मसाले। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी, आधी चम्मच है, और आधी चम्मच से भी कम मैंने तीखी वाली लाल मिर्च डाली है, आधी चम्मच मैंने डाली है कश्मीरी लाल मिर्च, आधी चम्मच से कम धनिया, और आधी चम्मच हमने डाला है गरम मसाला। और ये है काले मिर्च, ये आप चाहें तो डालें चाहें तो छोड़ दें, मैं बरसात का मौसम है इसलिए डालती हूँ। और ये बिल्कुल दो चुटकी के करीब है जीरा पाउडर। सिर्फ इतने मसाले डाले हैं। उसके बाद से इसमें पानी डाल के और मसाले को बढ़िया से पहले भूनेंगे, फिर बाद में पानी डाल के पकाएंगे। तो अभी तो मैं इसको चला दे रही हूँ और चला के ढक के और इसको लो फ्लेम पे हम अच्छे से भूनेंगे तब तक जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो देखिए थोड़ी देर बाद मैंने खोला है तो आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट होने लग गया है, ऊपर आने लग गया है, बट अभी अच्छे से नहीं भुना है। तो इसको चला लेंगे और थोड़ी देर और ढक के भूनेंगे हम।
मतलब दो तीन मिनट में ही हो जाता है। तो इसको थोड़ी देर और भून देंगे तो बढ़िया एकदम हो जाएगा। वो तो पता लगता है जब मसाला हो जाता है तो। तो ये देखो थोड़ी देर बाद मैं खोल रही हूँ और अब आप देख सकते हैं कि ऑयल अलग तरीके से ऊपर आया है, बिल्कुल पैन में चिपक नहीं रहा मसाला और बढ़िया कलर आ गया है, खुशबू बढ़िया आ रही है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। पानी मैंने एक गिलास लिया है, नॉर्मल पानी ही डाला है, अगर आप चाहें तो गर्म पानी डालें, बेटर रहेगा। और उसके बाद से इसको बढ़िया से चला के ढक के और अच्छे से तीन चार मिनट हम पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे ग्रेवी को, ताकि ग्रेवी अच्छे से पक जाए। अच्छा, और मेरा ये जो भी रेसिपी होता है ना, बहुत सोफिस्टिकेटेड इसलिए नहीं होता है कि मैं सच में रेसिपी के लिए रेसिपी नहीं बनाती वीडियो के लिए। मैं जो घर पे खाना बनाती हूँ ना, उसी को शूट करके डालती हूँ, क्योंकि मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं अलग से कुछ बनाऊँ। तो ये देखो, ये ग्रेवी तीन चार मिनट में बढ़िया पक गया था। तो अब मैंने डाल दिया है इसमें पकौड़ा, और पकौड़ा डालने के बाद इसको हम आ, वही ढाई तीन मिनट और पका लेंगे, क्योंकि ग्रेवी भी पकी है, पकौड़े भी ऑलरेडी पके हुए हैं, तो सिर्फ दोनों आपस में मिल जाए और ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाए। तो ये देखो, मैंने इसको पका लिया था मीडियम टू लो फ्लेम पे, और अब मैं गैस कर रही हूँ बंद। आप देख सकते हैं पूरा ऑयल ऊपर आ गया है और ग्रेवी की कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी है। तो ये मैं सर्व कर रही हूँ, फटाफट बनाती हूँ और खाने जाती हूँ। उसमें जो शूट हो गया ठीक है, नहीं हुआ कोई बात नहीं। तो वैसे ये है आज की हमारी रेसिपी। प्लीज़ सपोर्ट करिए आप लोग, पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए।